तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं पांच दमदार फ्रेग्रेंस के बारे में जो कि Ahmed Al Maghribi के आते हैं। और आपको पता ही है Ahmed Al Maghribi अगर आप खरीदते हैं बहुत तगड़े परफॉर्मेंस मिलते हैं, काफ़ी प्रोजेक्ट करते हैं और फ्रेग्रेंस क्वालिटी लाजवाब होती है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ब्लू ऊद बाय अहमद के बारे में, उसके बाद में हम बात करेंगे अरवा के बारे में जो कि बहुत ही खूबसूरत सी चीज़ है। इसे देखने में ये आपको अरेबिक सा लग रहा होगा लेकिन अलग ही चीज़ है। ये है एग्जॉटिक जो बहुत ही बढ़िया है, इसके बारे में बात करेंगे। अगर आप वुमेन हैं तो भी वीडियो देखते रहिएगा। यूनिसेक्स फ्रेग्रेंस है, मेंस वुमेन्स दोनों कैरी कर सकते हैं। ये है एक्सटेसी जो कि बजट में इन्होंने 100 एम एल के बॉटल निकाले हैं। और उसके बाद में बात करेंगे ब्लू ऊद बाय अहमद जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग फ्रेग्रेंस है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, बिना स्किप किए वीडियो पूरा देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कंचन पटेल और आप देखना शुरू कर चुके हैं Fragstalk. इस चैनल पे हम फ्रेग्रेंस रिलेटेड बातें करते रहते हैं, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि यूट्यूब इस वीडियो को अच्छा समझेगा, दूसरे लोगों तक भेजेगा। और अगर आप कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। साथ में ये जितने प्रोडक्ट्स मैं बता रहा हूँ, हमारा वेबसाइट है fragstalk डॉट इन, वहाँ बहुत ही अच्छे प्राइस पॉइंट पर देखने को मिल जाते हैं। फास्ट डिलीवरी है, फ्री शिपिंग है, हमारा सपोर्ट व्हाट्सएप पे बना होता है, तो जाके वेबसाइट पर ज़रूर विजिट कर लीजिएगा। अब सबसे पहले बात करते हैं इस चीज़ की जो कि मैंने नंबर वन रखा है, समर के हिसाब से बहुत बढ़िया है, ब्लू ऊद बाय अहमद। ये अहमद है और अहमद, Ahmed Al Maghribi दोनों लगभग सेम ब्रांड ही है। अ, शायद लोकेशन का इनका फ़र्क है। अहमद का लोगो इस तरीके से आता है और Ahmed Al Maghribi का लोगो भी तकरीबन इस तरीके से आता है, लेकिन बजट के हिसाब से बहुत ही खूबसूरत सी चीज़ है। मेड इन यूएई है जैसा कि आप पीछे देख सकते हैं, और इसका जो कॉन्सेंट्रेशन है 64.20% वॉल्यूम में आता है, तो तकरीबन 35% के लगभग इसमें ऑयल कॉन्सेंट्रेशन यूज़ हुआ है, जो EDP कॉन्सेंट्रेशन हम मान सकते हैं। और जो बॉटल है कुछ इस तरीके से आपको दिख, बढ़िया सी ब्लू ब्लू थीम में बॉटल है और ग्रीनिश टाइप का इसका कुछ डिज़ाइन है। अंदर से आप देखेंगे तो ये लिक्विड का कलर ऐसे समझ में नहीं आएगा क्योंकि जो बॉटल का कलर है वही मुझे लगता है कि उस कलर का है। तो आप सीधे इसे स्प्रे करते हैं और बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा फ्रेगरेंस है। ये मेटलिक नहीं है लेकिन हेवी फील होता है। और स्प्रेयर आप देखिए कितना मस्त काम किया हुआ है। ये जो काम है मुझे बहुत पसंद आता है और जैसे ही आप इसे लगाते हैं बहुत ही रिफ्रेशिंग सा कर देगा। आपको जिंजर के नोट इसके अंदर मिलते हैं, मिंट के नोट मिलते हैं, ग्रेप फ्रूट के नोट मिलते हैं, लेमनी वाइब्स मिलती है। तो ये जो चीज़ें हैं पूरा का पूरा रिफ्रेशिंग ताजगी भरा एहसास आपको दे देता है और इसीलिए समर के हिसाब से और इस लिस्ट में इसे मैंने नंबर पहले पे रखा है। तो ये चीज़ें हैं। उसके साथ में बहुत अच्छा सा मस्की अकॉर्ड यूज़ हुआ है, आईसोई सुपर का यूज़ हुआ है, कुछ एम्ब्रोक्सिन के नोट है जो इसे मर्दाना फ्रेग्रेंस देते हैं, मर्दाना खुशबू देते हैं। और फिर वुडी ट्रेल इसके अंदर आता है मस्कीनेट, मस्की नोट्स के साथ में। तो ओवरऑल अगर बात करें, अगर आप citrusy वुडी टाइप का फ्रेग्रेंस ढूंढते हैं, ये चीज़ उसी की तरह है। इसने मुझे कहीं ना कहीं फील कराया ब्लू डे शनेल जो आता है उसका EDP वर्जन और EDT वर्जन दोनों का कहीं ना कहीं फील ये होता है। वो काफ़ी महंगे आते हैं, सेक्सीएस्ट परफ्यूम में उनका नाम आता है, टॉप टेन में आराम से उनकी गिनती होती है। वहीं ये चीज़ भी बहुत अच्छा है। और इसका जो परफॉर्मेंस है, मैंने तकरीबन 8 से 12 स्प्रे इसके लगाए थे और साढ़े पाँच से छः घंटे तक दूसरे लोगों को ये महसूस हुआ, उसके बाद आपके क्लोज हो जाता है। तो fresh परफ्यूम है, अगर 5-6 घंटा मिलता है तो भी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन ये चीज़ बहुत अच्छी है, समा बांध देगा। अगर आपको कहीं भी आउटडोर्स में जाना है, कॉलेज जाना है, लड़की से मिलने जाना है, अपने ऑफिस वेयर के लिए कुछ ढूंढ रहे हैं, fresh और ताजगी भरा एहसास चाहिए, आप इस पर ज़रूर जा सकते हैं, उतनी अच्छी है। बात करें इसकी प्राइस रेंज की तो हमारा जो वेबसाइट है fragstalk डॉट इन, उस पर अट्ठारह सौ पचास रुपये के लगभग अभी मिल रहा है। प्राइजेज इसके इंक्रीज होने वाले हैं, ये मैंने बेस्ट पॉसिबल प्राइस आपके लिए रखा है, तो जाके आप ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं ब्लू बाय अहमद। दोस्तों बढ़ते हैं हमारे अगले फ्रेग्रेंस की ओर, और ये है अरवा। अ, अहमद परफ्यूम का ही ये भी आता है, मेड इन यूएई प्रोडक्ट है, सारे के सारे मेड इन यूएई है। ऊपर आपको कुछ इस तरीके से लोगो इसका देखने को मिल जाएगा और ये लोगो ये सारा कुछ डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। इसका जो कॉन्सेंट्रेशन है 54 वॉल्यूम में आपको देखने को मिलता है, तो इसका भी तकरीबन वही कॉन्सेंट्रेशन है, नहीं इसका कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, ये तकरीबन 45% के लगभग या 46% के लगभग, 56% के लगभग ये है। 56% ऑयल कॉन्सेंट्रेशन है, तो काफ़ी ज़्यादा ऑयल कॉन्सेंट्रेशन इसमें है। आप सीधे इसकी बॉटल ओपन करते हैं और फिर मैं आपको बताता हूँ कि क्या चीज़ इसके अंदर आपको देखने को मिलती है। इस चीज़ ने मुझे बहुत सरप्राइज किया, क्योंकि मैंने जब इसका जो बॉक्स है ये देखा था तो मुझे लगा था कि कोई ऊद टाइप का फ्रेग्रेंस होगा जो समर में तो हम बिल्कुल कैरी नहीं कर सकते, लेकिन मैं गलत था। ये बनी ही समर में यूज़ करने के लिए उस तरीके से। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा एकदम रिफ्रेशिंग सा और ब्लू जिस्टी टाइप का इसका कलर दिख रहा है, और वैसे ही ये फॉलो भी करता है। मैं स्प्रे करता हूँ और आपको बहुत ही बढ़िया से वाइब्स देखने को मिलते हैं ऑरेंज के नोट के, सिट्रसी वाइब्स के, और शार्प सिट्रसी नोट्स इसके अंदर यूज हुए हैं, लेकिन ऑरेंज का नोट है जो इसे हल्की और खट्टी टोन देता है, और उसके साथ में बहुत ही बढ़िया तरीके से कुछ, आ, एक्वाटिक टाइप के नोट्स डाले हुए हैं, फ्लोरल हिंट्स इसके अंदर डाले हुए हैं। तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है। जब ये सिट्रसी नोट्स जाते हैं 5-10 मिनट के बाद में तो बहुत अच्छा सा लेवेंडर आपको देखने को मिलता है जो इसे टेलकम लाइक फील देता है, हल्का सा बार्बर शॉप टाइप का भी ये लगता है, रिफ्रेशिंग ताज़ा एहसास देता है और हवा में बहुत अच्छा घुलता है, दूर दूर तक प्रोजेक्ट करता है, क्योंकि इसका जो ऑयल कॉन्सेंट्रेशन है वो ज़्यादा है, परफॉर्मेंस भी बहुत ही तगड़ा है। और उसके बाद में ये वुडी टाइप का टोन रखता है, कहीं ना कहीं इसके बीच में वो, आ, रेजिन्स एंड बाम वाली फैमिली के कुछ नोट डाले हुए हैं, ऑल्बेनम का मुझे नोट्स इसके अंदर कहीं ना कहीं लगता है। तो पूरा का पूरा एग्जिस्टी ऑरेंज टाइप का है, वो ऑरेंज का छिलका आप निकालते हैं उस तरीके का, और भी कुछ सिट्रसेस इसमें यूज़ हुए हैं, और उसके साथ में लेवेंडर का कमाल है, और उसके साथ में वुडी अरोमा के साथ में वो सब कुछ है, ये सारा कुछ चलता है। लेकिन उसके साथ में आईसी सुपर या फिर एम्ब्रोक्सिन का बहुत अच्छा सा एक मर्दाना टोन देने वाला नोट है। लेकिन फिर भी ये, अ, मतलब 40% विमेन की तरफ झुकता है, फेमिनिन साइड झुकता है, और 60% मैनली साइड झुकता है। तो वुमन और मैन दोनों के लिए ही काफ़ी बढ़िया चीज़ ये है, फ्रूटी फ्रूटी सा वुडी सा सेंट जो मुझे बहुत पसंद आया। तो इस पर भी आप ज़रूर जा सकते हैं। इसका जो प्राइस है वो वेबसाइट पे दिया है, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। मैं चाहता हूं कि आप हमारा वेबसाइट जो है वहां जाके विजिट ज़रूर करें। तो बस इस फ्रेगरेंस का मैं प्राइस नहीं बता रहा हूँ, आप जाके ज़रूर चेकआउट कर लीजिए। और परफॉर्मेंस की अगर बात करें, 10 स्प्रे लगाइए, इससे ज़्यादा मत लगाइए। 8 से 10 स्प्रे अगर आप इसके लगाते हैं आराम से आठ घंटे तक दूसरे लोगों को डिटेक्ट होगा। fresh परफ्यूम में ये परफॉर्मेंस बहुत तगड़ी है इस फ्रेग्रेंस की। आठ, सात, आठ घंटे आराम से डिटेक्ट होगा दूसरे लोगों तक और नेक्स्ट डे तक क्लोथ्स पे हल्का हल्का लिंगर करता है। तो सोच समझ के ही स्प्रे करना, शुरुआत के दो घंटे, ढाई घंटे बहुत लाउड प्रोजेक्ट करता है। तो पहले दो चार स्प्रे करना, अगर आप उसे पचा पाएँ तो फिर दो चार स्प्रे ज़्यादा बढ़ा के लगाना दूसरे दिन, पहले ही दिन ठोक ठोक के स्प्रे मत लगा लेना। तो ये है अरवा बाय अहमद। दोस्तों अब बढ़ते हैं हमारे अगले फ्रेग्रेंस की ओर और इसका नाम है एक्सॉटिक। मुझे बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट था क्योंकि जो नाम है वो बहुत खूबसूरत सा नाम है और जो काम है वो भी खूबसूरत है, लेकिन थोड़ा सा मेन विमेंस दोनों के लिए है। तो अगर आप उस तरीके के व्यक्ति हैं जिसे हल्की सी स्वीट फ्रेग्रेंस पसंद है तो भी आप इस पर जा सकते हैं, लेकिन विमेंस को तो मैं सजेस्ट करता ही करता हूँ, उस तरीके की चीज़ है। तो मैं इसे हाथ पे स्प्रे करता हूँ, स्प्रेयर बहुत ही बढ़िया सा स्प्रेयर है और <laughs> जैसे ही मैं इसे लगाता हूँ बहुत बढ़िया से वनीला के नोट आपको देखने को मिलते हैं और उसके साथ में बहुत अच्छे से फ्रूटी कॉम्बिनेशन दिए हैं। बंच ऑफ फ्रूट्स है तो बहुत सारे फ्रूट्स आपको एक साथ मिलेंगे और उसके साथ में मस्की कॉम्बिनेशन है, मस्क का बहुत अच्छा यूज़ हुआ है और एम्बर का यूज़ हुआ है। तो एम्बरी और जो वनीला वाला टोन है वो इसे हल्की सी स्वीटनेस देता है, वुडी अकॉर्ड देता है और उसके ऊपर बहुत अच्छे से प्लेफुल से फ्रूटी अरोमा बिठाए हुए हैं। मज़ेदार चीज़ है, एक बड़ा महंगा परफ्यूम आता है, बड़ा महंगा, बहुत महंगा परफ्यूम है सरजॉव का एर्बा प्योरा, और एर्बा प्योरा का ये मुझे लगभग सेम लगता है। जब इसके नोट्स आप सर्च करने जाएंगे तो ये लिब्रा की तरफ इशारा करेगा, एक लिब्रा वुमेन्स का फ्रेग्रेंस आता है उसकी तरफ, लेकिन मुझे ज़्यादा ये सरजोव का जो एर्बा प्योर आता है उसकी तरफ लगता है। और वो जो चीज़ है मेन विमेन दोनों कैरी करते हैं, फिफ्टी परसेंट मेंस के लिए है, फिफ्टी परसेंट वुमेन्स के लिए है। वहीं ये चीज़ भी सेम अच्छी, बहुत अच्छी चीज़ है। शुरुआत में हल्का सा वो वनीला वाला स्वीटनेस ज़्यादा होता है, लेकिन जब आप इसे दस पंद्रह मिनट बीस मिनट तक का वेट देंगे तो बहुत बढ़िया सा एम्बरी फ्रूटी टाइप का लगता है, लेकिन वो छोटी छोटी हल्की हल्की मिठास छोड़ता रहता है। अपने आप में बहुत यूनिक है और मुझे इस तरीके का डीएनए बहुत पसंद आता है। समर के हिसाब से इवनिंग टाइम में कहीं वियर करना हो, चॉकलेटी चॉकलेटी भी हल्का सा लगता है। तो अगर आपकी एज कम है, बीस पच्चीस तीस साल के अंदर है, अगर नाइट आउट के लिए जा रहे हैं, डेट नाइट है, तो भी काफ़ी बढ़िया रहेगा। क्लोज इनकाउंटर्स में काफ़ी बढ़िया रहेगा। ऑफिस में भी कैरी कर सकते हैं, दिन की धूप में भी आप लगा सकते हैं, उस तरीके की चीज़ ये है। तो इसे चेकआउट आप ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें इसकी प्राइसिंग के बारे में तो ये अभी सेवनटीन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का मिल रहा है। प्राइस पॉइंट के हिसाब से हंड्रेड एम एल का बॉटल है तो बढ़िया बात है। और इसका जो ऑयल कॉन्सेंट्रेशन है वो भी काफ़ी अच्छा है। मुझे लगता है कि थर्टी परसेंट के अराउंड इसके अंदर भी ऑयल कॉन्सेंट्रेशन दिया हुआ है। परफॉर्मेंस की बात करें, अगर आप आठ से दस स्प्रे के लगाएंगे तो आराम से छः घंटे सात घंटे दूसरे लोगों को महसूस होगा, उसके बाद आपके क्लोज हो जाता है। तो छः सात घंटे बढ़िया है। और शुरुआत के डेढ़ से दो घंटे काफ़ी लाउड होता है, दो ढाई फीट तक का इसका प्रोजेक्शन आपको आराम से देखने को मिल जाता है। ये सारे फ्रेग्रेंस जो पांचों के पांचों हैं और जो Ahmed Al Maghribi के अलग अदर जो प्रोडक्ट्स हैं उनका वीडियो भी मैंने बनाया है, आई बटन पे मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वो सारी चीज़ें जो है उनका परफॉर्मेंस बहुत ही लाजवाब है, इसीलिए इनका बहुत ज़्यादा बोलबाला चल रहा है इन दिनों और काफ़ी ज़्यादा लोग इन्हें पसंद कर रहे हैं इस तरीके की चीज़ों को, क्योंकि ऑयल कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होता है, परफॉर्मेंस ज़्यादा मिलती है, अच्छी क्वालिटी के ग्रेड के इन्होंने इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हुए हैं, तो सबको पसंद आता है। और इंडिया में लोगों को यही चाहिए, थोड़ा पैसा अगर ज़्यादा दे देंगे तो चलेगा, लेकिन परफॉर्मेंस ज़्यादा मिलनी चाहिए भैया, परफॉर्मेंस में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता। तो ये चीज़ आपको इनमें मिलती है Ahmed Al Maghribi के और अहमद के प्रोडक्ट्स में मिल जाती है। दोस्तों बात करते हैं न्यूली लॉन्च्ड एक्सटेसी के बारे में, जो कि Ahmed Al Maghribi का ही आता है और इसने मुझे अगेन Ahmed Al Maghribi के ही प्रोडक्ट की याद दिलाई और वो है ऊद एंड रोजेस, जिसका मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया जो आई बटन पे मिल जाएगा। लगभग लगभग सेम ही है, लेकिन इसके अंदर जो ऑयल कॉन्सेंट्रेशन है वो थोड़ा कम किया हुआ है और इसे 100 एम एल किया हुआ है, जो कि इंडिया में लोगों की रिक्वायरमेंट थी, डिमांड थी कि यार 100 एम एल हमें मिलना चाहिए। तो यहाँ पे 70.55% वॉल्यूम है और आपको तकरीबन 29% ऑयल कॉन्सेंट्रेशन इसके अंदर देखने को मिलेगा, 29.5%, लेकिन फिर भी परफॉर्मेंस बढ़िया मिल जाता है। सगफ करके एक रसासी में फ्रेगरेंस आता है, मेरा फेवरेट फ्रेगरेंस है, fresh fresh भी है और उस तरीके का है, वैसे ही ये चीज़ भी है। और ऊद एंड रोजेस जो मैंने बताया है उसकी तरह भी फील देता है, सेम टू सेम है, लेकिन कॉन्सेंट्रेशन का फ़र्क है और 100 एम एल में ये आ चुका है। प्राइस भी बहुत अच्छा है, बजट फ्रेंडली है, पंद्रह सौ रुपये की रेंज में आपको ये देखने को मिल जाता है। तो इसके अंदर रोज़ का कॉम्बिनेशन है बहुत बढ़िया सा, गुलाब है, टर्किश रोज़ है, वो उसका कॉम्बिनेशन दिया हुआ है। उसके साथ में बहुत अच्छा सा प्लेफुल सा फ्रूटी अकॉर्ड्स है, कुछ मस्की कॉम्बिनेशन है जो इसे बहुत बढ़िया सा एरोमेटिक सा वाइब देता है और कुछ लेवेंडर के अरोमा आपको देखने को मिलते हैं। तो ये फ्रूटी मस्की टाइप का फ्रेगरेंस है जो बहुत ही बढ़िया लगता है, बहुत ही बढ़िया लगता है। तो अगर आपको ज़्यादा तेज़ परफॉर्मेंस चाहिए, ज़्यादा बीस्ट मोड चाहिए तो आप ऊद एंड रोजेज लीजिए। अगर आपको मिड रेंज में चाहिए, बजट भी आपका ज़्यादा नहीं है, तो ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है। अगर आप इसके 8 से 10 स्प्रे लगाएंगे तो आराम से 5 घंटे, साढ़े पाँच घंटे दूसरे लोगों को महसूस होगा। उसके बाद आपके दायरे में ये 7-8 घंटे तक महसूस होता रहता है, लेकिन मैं दूर की बात कर रहा हूँ, लोगों की बात कर रहा हूँ। और उसके बाद में 1 से 1.5 घंटे इसका भी प्रोजेक्शन है, 2-2.5 फीट तक का इसका प्रोजेक्शन है। तो परफॉर्मेंस एवरेज है, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी जो इसकी क्वालिटी है वो मज़ेदार है और जो इसकी फ्रेगरेंस है वो भी मज़ेदार है। तो इसे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। ओनली 1580 रुपीज़ का लगभग आपको fragstalk पे देखने को मिल जाएगा और मेंस के लिए बहुत अच्छे हैं, युवा पीढ़ी है, कॉलेज जाते हैं, स्कूल जाते हैं, तो इसे ज़रूर आप ले सकते हैं, उस तरीके की चीज़ है, मज़ेदार। तो दोस्तों फाइनली बात करते हैं नंबर फिफ्थ फ्रेग्रेंस की, और ये Ahmed Al Maghribi का ब्लू ऊद है जो लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। 100 एम एल का ये बॉटल है और ये भी EDP concentration है, तकरीबन 30% के लगभग आपको ऑयल इसके अंदर देखने को मिलता है। और जो बॉटल है वो भी बहुत ही खूबसूरत सा बॉटल है, जैसा कि आप देख सकते हैं। पीछे कुछ, अ, लीफी टाइप के टेक्सचर इसमें बनाए हुए हैं, आगे से कुछ इस तरीके से आपको दिखता है ऊपर से, और जो कैप है इसकी उसमें भी नक्काशियाँ की हुई है, लेकिन मेन इसका जो फ्रेग्रेंस है इसे अप्लाई करता हूँ।
बहुत सेटिस्फाइंग है। ये चीज़ ऐसी है कि ऊद का कॉम्बिनेशन इसके अंदर है, इसके अंदर सेफ्रॉन के हिंट्स आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन फिर भी ऐसी चीज़ है जो समर में लगाई जा सकती है। तो अगर आपको स्ट्रॉन्ग फ्रेगरेंस चाहिए जिसके अंदर ऊद का नोट हो, सेफ्रॉन का नोट हो और हल्के सी इंसेंसी वाइब भी हो तो भी, और साथ में फ्रूटी अकॉर्ड्स हो जो आपको रिफ्रेशिंग और ताज़ा फ्रेशनेस भी फील दे, तो आप इसे ज़रूर ले सकते हैं क्योंकि ये ब्लू थीम में है पूरा का पूरा। एक आ, मुझे ये ऊद फॉर ग्रेटनेस की भी याद दिलाता है जो काफ़ी महंगा आता है, ऊद फॉर ग्लोरी जो लताफा में आता है उसकी भी मुझे याद दिलाता है, लेकिन उसका फ्रूटी वर्जन आप मान सकते हैं उस तरीके का है। तो जो ऊद फॉर ग्लोरी अगर आपके पास हो, जो लेदरी टाइप का लगता है, उसके अंदर सेफ्रॉन के नोट देखने को मिलते हैं, आयरिस के नोट है, थोड़ा सा शार्प सा वो लगता है, लेकिन उसे आप ब्लू थीम दे दीजिए, उसमें फ्रूटी अकॉर्ड डाल दीजिए। शुरुआत में सिट्रस ही लगता है, बहुत बढ़िया से नोट्स आपको बर्गमॉ के और इनके आएंगे, फ्रूटी सा लगता है। उसके बाद में जब ये थोड़ा सेटल होता है तो आपको लेदरी अकॉर्ड इसके अंदर देखने को मिलती है, लेदरी टाइप का लगता है, लेकिन वो ब्लू थीम हमेशा इसके साथ चलती ही चलती है, लेदरी लगता है। सेफ्रॉन केसर के नोट आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं, बहुत बढ़िया से ऊद के कॉम्बिनेशन इसके अंदर देखने को मिलते हैं। तो पूरा का पूरा ब्लू थीम में ऊद का कॉम्बिनेशन है जो बहुत तगड़ा है। बहुत सारे नोट्स हैं इसके अंदर, ऐसे तो पचूली के हिंट है, मस्क का कॉम्बिनेशन है, ओक मॉस की फ्रेगरेंस है, वुडी ब्लू थीम वाला तगड़ा फ्रेगरेंस अगर ढूंढते हैं तो आप इस पर जरूर जा सकते हैं। बात करें इसकी प्राइस रेंज के बारे में तो तकरीबन two two nine nine rupees के लगभग fragstalk पे देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसके आठ से दस स्प्रे लगा लेंगे तो पहली बात तो बहुत लाउड हो जाएगा, तीन चार फीट तक का इसका प्रोजेक्शन है, उतना ज़्यादा लाउड है। शुरुआत में इसके भी कम स्प्रे आप लगाइएगा, लेकिन अगर आप आठ स्प्रे लगाते हैं तो तकरीबन सात घंटे तक दूसरे लोगों को इसकी फ्रेगरेंस आएगी। उसके बाद आपके क्लोज होगा, नेक्स्ट डे तक भी क्लोथ पे इसकी फ्रेगरेंस नहीं जाती है, उस तरीके की ये डीएनए है। लेकिन अगर आपको ऊद की फ्रेगरेंस पसंद नहीं है, जिन्होंने अभी तक ऊद ट्राई नहीं किया है, तो पहले इसका सैंपल ले लीजिए। ये सारों के सारों जो फ्रेगरेंस है इनका मैं सैंपल देने की आपको कोशिश करूंगा। पाँच एम एल आप सारे के सारे पैक का आप ले सकते हैं, उसका जो प्राइस रहेगा एटीन नाइन्टी नाइन रुपीज़ के लगभग रहेगा। तो पहले इस्तेमाल कीजिए, फिर विश्वास कीजिए और फिर पूरा बॉटल खरीद सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ये छोटा सा वीडियो बड़ा हो चुका है क्योंकि काफ़ी सारा एक्सप्लेनेशन आपके सामने हो चुका। उम्मीद है आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।